हेलो दोस्तों, मैं रुचिका और स्वागत है आपका Cash Karle के इस शानदार प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम रेगुलर बेसिस पर लेकर आते हैं आपके लिए मैच प्रेडिक्शंस और लाइव प्रेडिक्शंस और देते हैं आपको हर मैच की सारी डिटेल्स एक दिन पहले ही, और आप उससे बना सकते हैं अपनी फैंटेसी ट्री, फैंटेसी टीम। और, और इसके साथ में हम आपको देते हैं लाइव प्रेडिक्शन में चार सेशन, छः ओवर, दस ओवर, पंद्रह ओवर, बीस ओवर जीतने के मौके, और जिसमें आप जीत सकते हैं ढेरों कैश प्राइजेस, वो भी घर बैठे। तो आपको क्या करना है, आपको Cash Karle लगातार देखना है, हमारे साथ जुड़ना है, प्रिडिक्शन करना है और बहुत सारा पैसा जीतना है। और अब जो मैच होने वाला है उसके बारे में मैं आपको सारी डिटेल्स दूंगी। ये मैच तीन दिसंबर सुबह साढ़े आठ बजे होगा। ये मैच थाईलैंड विमेन और नीदरलैंड विमेन के बीच में होगा। और अब मैं अगर आपको इनके Squads दिखाती हूँ तो थाईलैंड विमेन में जो Squads हैं वो आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। ये हैं एपिसरा, बैंथिडा, न्यूरोमॉल, Nattakan, Chanida, Nattaya, Onnicha, Rosenan, Sornnarin Tippoch, Nannapat, Suwanan, Nathita, Phannita, Suleeporn, Thipatcha. और अब मैं बात करूंगी नीदरलैंड विमेन टीम के बारे में। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, सारे नाम हम आपको दिखाते हैं। इसमें है Annemijn, Robine, Robine, Sterre Kalis, Frederique Overdijk, Glenn Vidon, Heater, Babette de Leede, Jolien van Vliet, Annemijn S van Beek, Caroline de Lange, Eva Lynch, Silver Siegers, Hannah and Iris Zwilling. तो ये थी टीम स्क्वाड। और अब मैं आपको बताऊंगी पिछले पांच जो मैचेस हुए हैं उसके बारे में सब कुछ आप देख सकते हैं। लास्ट फाइव मैचेस में जो थाईलैंड और नीदरलैंड की जो टीम है, इनके पांच मैचेस यहाँ पर हैं। जो पांच में से ये तीन मैच हारी है और दो मैच जीती है, और जो नीदरलैंड विमेन है ये दो मैच हारी है और तीन मैच जीती है। अब एक बार नज़र डाल लेते हैं थोड़ा डिटेल पर। तो जो मैच हुआ था थाईलैंड का, उसमें थाईलैंड विमेन पाँच विकेट से जीत गई थी। और अब जो नेक्स्ट मैच था वो हुआ था थाईलैंड विमेन और नीदरलैंड विमेन का, इसमें भी नीदरलैंड पाँच पाँच विकेट से जीत गई थी। इसके बाद हम देखते हैं नीदरलैंड विमेन और थाईलैंड विमेन का जो मैच हुआ था उसमें ये दस विकेट से जीत गई थी। और जो फोर्थ मैच है, और जो फोर्थ मैच हुआ था वो हुआ था इंडिया विमेन और थाईलैंड विमेन के बीच, उसमें इंडिया विमेन चार नौ विकेट से जीत गई थी। अब एक बार नज़र डाल लेते हैं, और अब हम नज़र डालते हैं नीदरलैंड विमेन टीम के ऊपर और डिटेल में इनके बात करते हैं इनके बारे में। जो फर्स्ट मैच हुआ था उसमें थाईलैंड विमेन पाँच विकेट से जीत गई थी। जो सेकंड मैच हुआ था उसमें नीदरलैंड पाँच विकेट से जीत गई थी। और जो थर्ड मैच हुआ था उसमें टारगेट अट्ठानवे था और उसमें नीदरलैंड दो रन से जीत गई थी। और इसके बाद हम बात करेंगे मैचेस के बारे में, जो टॉस के बारे में। अगर टीम टॉस जीतती है तो पहले बैटिंग चूज करती है तो उसमें सिक्सटी सिक्सटी सेवन परसेंट चांस होते हैं जीतने के, और अगर टीम टॉस जीत के बॉलिंग चूज करती है तो उसमें थर्टी थ्री परसेंट चांसेस होते हैं जीतने के। और अगर अब हम देखते हैं एवरेज फर्स्ट इनिंग तो वो इक्यानवे है, एवरेज सेकंड इनिंग नाइन्टी थ्री है, हाईएस्ट टोटल इस ग्राउंड पे एक सौ सोलह रन बने हैं पाँच विकेट पे, और जो लोएस्ट टोटल है वो भी तिहत्तर है जो नीदरलैंड विमेन ने बनाए हैं।
जो ये मैच हुआ था नीदरलैंड वर्सेस थाईलैंड वुमेन के बीच। और हाईएस्ट चेज जो रहा है वो रहा है 116 पे 5 विकेट गिरे थे, जो भी नीदरलैंड वर्सेस थाईलैंड टीम के बीच में हुआ था। और अब हम एक बार नजर डाल लेते हैं फैंटेसी टॉपिक्स के ऊपर। तो यहाँ पे विकेट कीपर है नाना पंत, बैटर है स्टर कैलिस और नथकम, और इसके अलावा है Heather Siegers, Naruemol Chaiwai, ऑलराउंडर्स के रूप में है फ्रेडरिक और Sornnarin Tippoch, Iris Zwilling. इसके अलावा जो बॉलर है वो आप चुन सकते हैं Thipatcha Putthawong और Suleeporn Laomi. इसके अलावा ईवा नाइक और Silver Siegers आप चूज़ कर सकते हैं एज अ बॉलर। तो ये आप अपने टॉप फैंटेसी टॉप पिक्स में आप अपनी टीम को चूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अब मैं आपको बताती हूँ फैंटेसी पॉइंट्स। तो आप फैंटेसी पॉइंट्स देख रहे हैं, ओनिचा का है 195 पॉइंट्स, तिपाचा का है 183 पॉइंट्स, नताया का है 155 पॉइंट्स, सुलेपॉन्ड का है 151 पॉइंट्स और नानापत का है 146 पॉइंट्स। अब मैं आपको बताती हूँ मोस्ट रन्स किसने कितने लिए हैं। तो मोस्ट रन्स हम देखते हैं तो वो है Sterre Kalis 88, Nattakan Chantam 78 runs, Nannapat 78 runs, नोबी Robine Rijke 50 runs, Naruemol Chaiwai 40 runs. और अब हम एक बार नज़र डाल लेते हैं मोस्ट विकेट्स के ऊपर, तो उसमें भी जो है वो है Onnicha Kamchomphu 5 wickets, Thipatcha 5 wickets, Suleeporn 4 wickets, Eva Naik 4 wickets in 3 innings, Nattaya. और अब हम नज़र डालते हैं मोस्ट सिक्सेस पे, तो इसमें भी सबसे आगे जो है वो है Nattakan Chantam, जिन्होंने एक सिक्स लिया है, एक एक छक्का मारा है 3 इनिंग में। और इसके अलावा है Robine Rijke. अब नज़र डालते हैं हाईएस्ट स्कोर पे, तो इसमें है Sterre Kalis 56 runs, Nannapat 44 runs, Nathakam 44 runs, Chaiwai 40 runs, Robine Rijke 33 runs. अब देखते हैं बेस्ट स्ट्राइक रेट, तो उसमें जो है वो है Sornnarin 140, Heather 100, Silver, Naruemol Rosenan के हैं 90, 85 एंड 100। ये भी इनके सब एक इनिंग में है। तो ये था इनका बेस्ट स्ट्राइक रेट। और अब देखते हैं बेस्ट इकोनॉमी रेट, तो इसमें है चनिंदा जो कि ऑलराउंडर है, Silver Siegers ये बॉलर है, ओनिना ऑलराउंडर है, कैरोलिन बॉलर है और जो लास्ट है सरोनिन टाइपॉच ये भी ऑलराउंडर है। इनके आप बेस्ट इकोनॉमी रेट डिस्प्ले पर देख सकते हैं 3.85, 4.18, 4.33, 4.33 एंड 4.50। तो ये थी प्लेयर स्टैट्स हर सीरीज़ की। और अब हम देख लेते हैं, और ये थी हमारी टीम एनालिसिस और प्लेयर एनालिसिस। और हम बात करेंगे पेसर्स वर्सेस स्पिनर्स। तो आप इसमें देख सकते हैं पेसर्स का है 46% 12 विकेट्स और स्पिनर्स का है 54% 14 विकेट्स। अब आइए दोस्तों नज़र डालते हैं टीम एनालिसिस पर। देखिए हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, लेकिन आपको Cash Karle के साथ जुड़े रहना है, देखते रहना है और कहीं ऐसा कोई प्लेटफॉर्म नहीं जो आपको एक दिन पहले सारा प्रेडिक्शन बताता हो और बहुत सारे कैश प्राइस जीतने के मौके भी देता हो। तो टीम एनालिसिस अगर हम देखते हैं तो इसमें अगर हम ओपनिंग की बात करते हैं तो थाईलैंड विमेन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है नीदरलैंड विमेन से। मिडल ऑर्डर में नीदरलैंड विमेन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है।
बैटिंग डेट भी अगर देखते हैं तो ये भी टक्कर की है, जिसमें थाईलैंड वुमेन की ज़्यादा स्ट्रॉन्गनेस दिख रही है। पेस बॉलिंग की अगर हम बात करें तो उसमें नीदरलैंड है और वहीं अगर स्पिन बॉलिंग की हम बात करेंगे तो उसमें थाईलैंड है। और आप देख सकते हैं कि दोनों ही टीम्स जो हैं वो बराबर की टक्कर पे हैं, कोई किस चीज़ में स्ट्रांग है तो कोई किस चीज़ में स्ट्रांग है, इसलिए चूज़ करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। तो ये था टीम एनालिसिस और अब हम बात करेंगे थाईलैंड टीम के स्क्वाड के बारे में एक एक करके एक सबके बारे में। तो ये है सबसे पहले अपिसारा, इन्होंने ज़ीरो इनिंग में एक मैच खेले हैं, रन स्ट्राइक रेट वगैरह इनका कुछ भी नहीं है। और अब हम बात करेंगे बंथिडा की, तो ये ऑलराउंडर है और इनके इन्होंने भी अगर टी ट्वेंटी स्क्वाड इनका हम देखेंगे तो इन्होंने तीन मैचेस खेले हैं, एक भी इनिंग नहीं है और बाकी सब ज़ीरो है। और उसके बाद जो है वो है चाय वाय, इनका हम देखेंगे तो 44 पे 40, 9 पे 11, 102 पे 65, 12 पे 5, 27 पर 20, 41 पे 21 रन्स इन्होंने बनाए हैं और 55 इनिंग में इन्होंने 60 मैचेस खेले हैं, 961 इनके हाईएस्ट रन रहे हैं, बेस्ट 64 है और एक भी शतक नहीं है, दो अर्धशतक इनके नाम है, स्ट्राइक रेट 75.37, वहीं एवरेज इनका 21.84 है। वहीं पे अब हम बात करेंगे Nattakan Chantam की, तो इनका हाईएस्ट स्कोर जो रहा है 32 पे 2, 22 पे 16, 51 पे 41 और जो इनके टोटल रन्स रहे हैं वो है 78। और यही बात करेंगे हम चनिंदा की, तो इन्होंने 8 पे 2, 22 पे 19, 1 पे 0, 13 पे 1, 28 पे 24 रन इन्होंने बनाए हैं। और इसके बाद हम देखेंगे ओनीचा का स्टैट्स, इनका रिकॉर्ड, इनका ओवरव्यू, तो ये ऑलराउंडर हैं, 8 पे 4 रन, 4 पे 2, 7 पे 3, 4 पे 4, 4 पे 2 रन बनाए हैं इन्होंने। और इसके बाद में अब हम देखेंगे और इसके बाद में अब हम देखेंगे रोज Rosenan Kanoh का, तो ये भी एक ऑलराउंडर हैं और इन्होंने 14 पे 12, 33 पे 38, 23 पे 14, 23 पे 18 रन्स और 4 पे 5 रन्स इन्होंने बनाए हैं। एक नज़र डालते हैं इनके टी ट्वेंटी स्टैट्स पे, तो इन्होंने 13 इनिंग में 17 मैचेस खेले हैं, 85 रन्स इनके टोटल 85 रन्स इनके टोटल है, 19 रन इनका बेस्ट है और एक भी शतक अर्धशतक नहीं है, स्ट्राइक रेट इनकी 100 अभी चल रही है। और अगला प्लेयर जो है वो है Sornnarin Tippoch, इन्होंने 2 पे 2, 3 3 बॉल पे 5 रन, 6 पे एक भी रन नहीं, 16 पे 9 रन, 32 पे 19 रन इन्होंने बनाए हैं। एक नज़र डालते हैं इनके टी ट्वेंटी पे, तो इन्होंने 42 मैचेस 59 मैचेस पे 42 इनिंग्स खेले हैं, 312 इनके हाईएस्ट रन रहे हैं, 37 बेस्ट रन रहे हैं और स्ट्राइक रेट इनका 65.27 रहा है। इसके बाद हम हम देखते हैं Sornnarin Tippoch के बारे में, 2 पे 2, 3 पे 5, 6 पे 0 इनके स्कोर्स रहे हैं। और इसके बाद हम देखते हैं पनीथा Phannita Maya, इन्होंने नौ नौ बॉल पे एक भी विकेट नहीं लिया है, 11 रन पे एक विकेट नहीं लिया है, 27 रन पे एक विकेट लिया है, 6 पे 0। इनका टी ट्वेंटी I देखते हैं तो इन्होंने 18 मैचेस में 12 इनिंग खेली हैं, 6 विकेट इनके इन्होंने लिए हैं और 21 बॉल पे 21 रन पे इन्होंने 2 विकेट ले लिए थे और इनका सबसे बेस्ट माना जाता है। और वहीं इनकी इकोनॉमी रेट जो है वो है 6.89।
और लगातार हम आपको सारे सारे एक एक क्रिकेटर्स के बारे में इन डेप्थ डिटेल्स आपको दे रहे हैं, तो आप हमारे साथ में लगातार देखते रहिए, जुड़े रहिए, Cash Karle. आप डिस्प्ले पर भी देख सकते हैं हर क्रिकेटर के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन। और उसी तरह से जो नेक्स्ट है वो है लाओमी। इन्होंने 19 पर 1, 23 पे 0, 14 पे 3, 20 पे 1, 26 पे 4 रन्स पे इन्होंने इतने विकेट लिए हैं और इन्होंने 12 इनिंग में 12 मैचेस खेली हैं, 17 विकेट इन्होंने लिए हैं और बेस्ट इनका 26 रन में इन्होंने 4 विकेट ले लिए थे। इसी वजह से इनकी इकोनॉमी रेट जो है वो है 3.96 और इन्होंने 3 विकेट लिए थे। एवरेज इनका 22.12 चल रहा है। और जो लास्ट प्लेयर है टीम थाईलैंड वुमेन की वो है Thipatcha Putthawong. इन्होंने 19 रन पे 1, 22 पे 2, 14 पे 2, 29 पे 1, 18 पे 0 रन इन्होंने 18 पे इन्होंने 0 विकेट इन्होंने लिए हैं। और इनका टी ट्वेंटी I देखेंगे तो 21 इनिंग में इन्होंने 23 मैचेस खेले हैं, 21 विकेट इन्होंने लिए हैं और सबसे बेस्ट इनका जो है वो 7 रन पे इन्होंने तीन दो विकेट इन्होंने ले लिए थे। इकोनॉमी इनका 4.99 है और एवरेज इनका चल रहा है 18.52। तो दोस्तों कैसी लग रही है आपको इन्फॉर्मेशन हमारी? और Cash Karle आपको लगातार ऐसी इन्फॉर्मेशन लगातार देता आया है, देता रहेगा और आपको हमारे साथ में जुड़े रहना है, अपना प्यार बरसाते रहना है, लाइफ पे भी हमारे साथ में जुड़े रहना है। और जो हम 4 सेशन देते हैं उस पर आपको Cash Karle के साथ में जुड़ के और ढेरों कैश प्राइजेस लेने हैं। और हम नीदरलैंड वुमेन की बात करते हैं तो इसमें मैं आपको सारे प्लेयर्स के बारे में बता चुकी हूँ और लेकिन अब हम इनको और भी डिटेल में जानेंगे। तो इसमें मैं शुरुआत करूँगी एनिमन से और इन्होंने और अब मैं शुरुआत करूँगी एनिमन से और इन्होंने रीसेंट फॉर्म जो इनकी देखी है वो है इन्होंने 7 पे 2, 9, 8 पे 9, 4 पे 1 और 16 पे 6 रन इन्होंने लिए हैं। और टी ट्वेंटी I इनका अब अगर हम देखें तो इन्होंने 9 इनिंग में तेरह तेरह मैचेस खेले हैं, 34 रन इनके हाईएस्ट हैं, 9 रन इनके बेस्ट हैं। स्ट्राइक रेट इनकी देखें तो 43.59 है और एवरेज 4.25 है। जो नेक्स्ट क्लिक नेक्स्ट प्लेयर जो है वो है Robine Rijke. इन्होंने 33 पे 17, 2 पे 0, 40 पे 33, 36 पे 23, 36 पे 12 रन इन्होंने बनाए हैं। और नज़र डालते हैं इनके टी ट्वेंटी I पे तो इन्होंने 32 इनिंग में 34 मैचेस खेले हैं, टोटल रन 395 हैं और इनका जो बेस्ट है वो है 43। और आप देख सकते हैं एक भी शतक अर्धशतक नहीं है। स्ट्राइक रेट इनकी 80.61 है, वहीं एवरेज इनका 15.80 चल रहा है। तुरंत से फटाफट से देख लेते हैं जो तीसरा प्लेयर है वो है Robyn van Oosterom और इन्होंने 4 पे 0, 3 पे 0, 4 पे 0, कुछ खास इनका स्कोर नहीं रहा है। तेरह तेईस पे 14 रन इन्होंने बनाए हैं। और वहीं इनका टी ट्वेंटी I देखते हैं तो आप देख सकते हैं एक इनिंग में एक मैच, बाकी सब ज़ीरो है। और इसके बाद हम बात करेंगे Sterre Kalis. Sterre Kalis right handed batter हैं और इनके इन्होंने 34 पे 17, 56 पे 56, 21 पे 15, 26 पे 10 रन, 52 पे 19 रन इन्होंने बनाए हैं। और अब हम इनका टी ट्वेंटी I देखते हैं तो उसके अंदर इन्होंने 25 इनिंग में 25 मैचेस खेले हैं। 758 रन हाईएस्ट है, बेस्ट 126 है और एक एक शतक है और तीन बार अर्धशतक है, उस वजह से स्ट्राइक रेट 96.19 है और एवरेज है 32.96। इसके बाद हम देखते हैं Frederique Overdijk और इन्होंने ये right arm medium fast bowler हैं। इनके स्टैट्स में हम नज़र डालते हैं तो एक रन पे ज़ीरो, ग्यारह पे ज़ीरो, अट्ठाईस पे ज़ीरो, चार पे ज़ीरो और <clears throat> इस तरह से इन्होंने ये इतने रन पे विकेट लिए हैं। टी ट्वेंटी I इनका हम स्टैट देखते हैं, पंद्रह इनिंग पे पंद्रह मैचेस, सत्रह विकेट बेस्ट और इन्होंने पंद्रह इनिंग पे पंद्रह इनिंग पे सोलह मैचेस खेले हैं, सत्रह विकेट और सात रन देके तीन विकेट इन्होंने लिए हैं। इकोनॉमी इनका सिक्स पॉइंट थ्री जीरो है, एक विकेट और तीन विकेट, एक रन पे तीन विकेट और इन्होंने तीन विकेट एक बार, पांच विकेट एक बार लिया और एवरेज है थर्टीन पॉइंट फाइव थ्री। और जो नेक्स्ट क्रिकेटर है वो है ग्वेन डॉलिन और इन्होंने 25 पे 20, 5 पे 5, 5 पे 2 और 6 पे एक रन इन्होंने बनाया है। टी ट्वेंटी I इनका अगर हम देखेंगे तो एक मैच एक इनिंग इनकी रही है। और इसके बाद हम देखते हैं Heather Siegers, ये विकेट कीपर बैटर हैं, तीन रन, तीन बॉल पे एक रन, 26 पे 28, 33 पे 32, 13 पे 5, 35 पे 28 इन्होंने बनाए हैं। और इसके बाद में अब हम देखते हैं Babette de Leede, इन्होंने ये विकेट कीपर बैटर हैं और इनके स्टैट्स अगर हम देखते हैं तो पाँच पे तीन, तीन पे दो रन, उन्नीस पे बारह, सेवेंटी फाइव पे फिफ्टी नाइन, थर्टी फोर पे थर्टी रन इन्होंने बनाए हैं। और उसी वक्त हम नज़र डालते हैं इनकी टी ट्वेंटी I stats पर तो इन्होंने थर्टी वन इनिंग्स में थर्टी सिक्स मैचेस खेले हैं, फोर जीरो नाइन इनके रन्स बेस्ट रहे हैं, बेस्ट सिक्सटी टू है और आप देख सकते हैं दो बार इन्होंने अर्धशतक लगाया है। स्ट्राइक रेट इनका सेवेंटी फाइव पॉइंट फोर सिक्स है और सेवनटीन पॉइंट सेवन एट इनका एवरेज रहा है। और अब हम बात करते हैं Jolien van Vliet की। इन्होंने सात पे एक, छत्तीस पे बारह, ट्वेंटी नाइन पे ट्वेंटी, इलेवन पे टू रन्स इन्होंने बनाए हैं। टी ट्वेंटी I इनका अगर हम देखें तो इन्होंने छः मैचेस, तीन इनिंग में छः मैचेस खेले हैं, पाँच रन्स और दो बेस्ट हैं और स्ट्राइक रेट इनका ट्वेंटी वन पॉइंट फोर थ्री रहा है, वहीं एवरेज इनका है थ्री। और अब हम बात करते हैं ईवान नाइक लिंच की। इन्होंने सोलह पे एक, पच्चीस पे तीन, चौदह पे ज़ीरो, ग्यारह पे ज़ीरो इन्होंने विकेट लिए हैं। टी ट्वेंटी I अगर हम इनका देखें तो इन्होंने बाईस इनिंग में बाईस मैचेस खेले हैं, बाईस विकेट ही इन्होंने लिए हैं और चौबीस चार इनका बेस्ट रहा है। इकोनॉमी इनकी फोर पॉइंट नाइन नाइन है और इन्होंने दो बार विकेट लिए हैं और सिक्सटीन पॉइंट थ्री टू इनका एवरेज रहा है। अब हम देखते हैं अब हम देखते हैं Silver Siegers के बारे में और ये लेग स्पिन बॉलर हैं। बारह पे एक, अठारह पे एक, सोलह पे ज़ीरो, ट्वेंटी एट पे ज़ीरो, थर्टी टू पर ज़ीरो, फिफ्टी वन, फिफ्टी वन पे वन इन्होंने विकेट लिए हैं। टी ट्वेंटी I अगर हम देखें तो इन्होंने छः ट्वेंटी नाइन इनिंग्स पे इन्होंने थर्टी मैचेस खेले हैं, ट्वेंटी विकेट्स और सात पे दो इनका बेस्ट है। इकोनॉमी सिक्स पॉइंट टू जीरो है और ट्वेंटी एट पॉइंट नाइन फाइव इनका एवरेज स्कोर रहा है। और अब हम बात करते हैं हैना के बारे में। तो हैना जो है राइट आर्म मीडियम बॉलर हैं, आप देख सकते हैं, और इनकी रिसेंट फॉर्म जो है वो है दस पे दो, पच्चीस पे ज़ीरो, नाइन पे ज़ीरो, बाईस पे ज़ीरो, फोर्टी थ्री पे फोर इन्होंने विकेट लिए हैं।
और फटाफट से नज़र डालते हैं इनके टी ट्वेंटी I पे, तो इन्होंने तेईस मैचेस पे ग्यारह ग्यारह इनिंग में तेईस मैचेस खेले हैं, सात विकेट इन्होंने लिए हैं। बेस्ट इनका दस दो है, इकोनॉमी इनकी फाइव पॉइंट सेवन वन है, वहीं एवरेज इनका है पच्चीस। और जो अब बात करेंगे हम वो है last player Netherland women team की, वो है Iris Zwilling. इनकी अगर हम लास्ट फॉर्म की बात करें, रिसेंट फॉर्म, तो ये एक राइट आर्म मीडियम बॉलर हैं। आप देख सकते हैं इन्होंने 16 पे 0, 25 पे 1, 24 पे 0, 24 पे 2, 25 पे 5, 33 पे 2 रन, दो विकेट इन्होंने लिए हैं। और फटाफट से नज़र डाल लेते हैं इनके T twenty I career stat पे, तो इन्होंने तीस इनिंग में तीस मैचेस खेले हैं, अट्ठाईस विकेट लिए हैं। बेस्ट इनका ग्यारह पे तीन है और इकोनॉमी इनकी फाइव पॉइंट सेवन ज़ीरो है, तीन विकेट इन्होंने दो बार लिए हैं और नाइनटीन पॉइंट सिक्स वन इनका एवरेज है। तो ये थी सारी इन्फॉर्मेशन, ये थी थाईलैंड वुमेन और नीदरलैंड वुमेन की सारा स्टैट, सारी डिटेल। तो कहीं और आपको मिलेगी ऐसी डिटेल्स, ऐसी इन्फॉर्मेशन, सारी इन्फॉर्मेशन एक जगह, साथ साथ बहुत सारे कैश प्राइज जीतने का मौका। इसलिए लगातार देखते रहिए Cash Karle को, पसंद करते रहिए, ऐसे लगातार प्यार करते रहिए, बने रहिए हमारे साथ में। धन्यवाद।